सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा पाँच की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम के पाठ तीन खिलौने वाला आपके लिए लेकर आए हैं। यह एक कविता है जिसके लेखक सुभद्रा कुमारी चौहान है। प्यारे बच्चों, आइए हम इस कविता का पठन करते हैं। वह देखो माँ आज, वह देखो माँ आज, खिलौने वाला फिर से आया है। कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। प्यारे बच्चों, एक बच्चा अपनी माता से कह रहा है कि हे माँ, एक गली में खिलौने वाला आया है और वह बहुत ही सुंदर सुंदर मन भावन खिलौने लेकर आया है। हरा हरा तोता पिंजड़े में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी मोटर गाड़ी है सर सर चलने वाली। बच्चा कह रहा है कि हे माता, उस खिलौने वाले के पास एक हरा हरा तोता है जो पिंजड़े में है और एक गेंद है और एक छोटी सी गाड़ी है जो सर सर करके चलती है। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भक भक करती चलने वाली रेल। बच्चा कह रहा है कि खिलौने वाले के पास एक सीटी है और बहुत ही सुंदर सुंदर उसके पास खिलौने हैं और एक रेल है जो चाबी भरने से ही सर सर करके चलती है। गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कान में बाली, छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली। बच्चा कह रहा है कि उसके पास एक छोटी सी सुंदर सी मनभावन गुड़िया है जिसके कानों में छोटी छोटी बालियां पड़ी हुई हैं और वो एक छोटा सा टी सेट भी रखता है, साथ में छोटे छोटे लोटा और थाली भी हैं। छोटे छोटे धनुष बाण हैं, है छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर से वह रहा पुकार। बच्चा कह रहा है कि माता, उसके पास छोटे छोटे धनुष बाण हैं और बहुत ही छोटी सी तलवार है और वह जोर जोर से बच्चों को पुकार रहा है कि खिलौने ले लो, खिलौने वाला आया है, खिलौने ले लो, खिलौने वाला आया है।
आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है, माँ से लेने को साड़ी। बच्चा कह रहा है कि माता, मुन्नू ने एक छोटी सी गुड़िया ली है, मोहन ने एक मोटर गाड़ी ली है और माँ सरला मचल मचल कर अपनी माँ से कहती है कि उसे एक साड़ी लेनी है। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। बच्चा कह रहा है कि माँ, क्या खिलौने वाले के पास साड़ी भी मिलती है? साड़ी तो कपड़े वाला कभी कभी देकर चला जाता है। आगे देखते हैं, अम्मा तुमने तो ला करके मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौने लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। बच्चा कह रहा है कि माँ, आपने मुझे चार पैसे ले दे दिए, लेकिन अब मैं यह विचार कर रहा हूँ कि मैं कौन-कौन से खिलौने खरीदूं। तुम भी मन में करो विचार, तुम भी सोचो कि मैं लूँगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी ना लूँगा। बच्चा कह रहा है कि माता, क्या तुम भी यही विचार कर रही हो कि मैं तोता बिल्ली मोटर रेल खरीदूंगा, पर माता मैं ये कभी नहीं लूँगा क्योंकि यह मुझे पसंद नहीं है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। ये तो है बच्चों के खेल, मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूँगा तीर कमान। बच्चा कह रहा है कि माँ, ये तोता बिल्ली मोटर रेल तो छोटे छोटे बच्चों के खेल हैं और मैं तो तलवार खरीदूंगा, तीर कमान खरीदूंगा, क्योंकि हे माता तुम्हारा पुत्र वीर है। जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान, तपसी यज्ञ करेंगे असुरों को मैं मार भगाऊंगा। अब बच्चा कह रहा है कि माँ, मैं भगवान श्री राम के तरह ही ताड़का का वध करूंगा और जब तप तपस्वी ऋषि मुनि संत यज्ञ करेंगे तब मैं असुरों को मार गिराऊंगा। यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा, यहीं रहूंगा कौशल्या में, तुमको यहीं बनाऊंगा। बच्चा कह रहा है कि माता, इस तरह के वीरता पूर्वक कार्य करते करते मैं भी एक दिन रामचंद्र की तरह बन जाऊंगा और हे माँ, मैं भी आपको अपने पास रखूंगा इसी कौशल्या नगरी में, यानी जैसी भगवान श्री राम की नगरी है।
तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा, पर माँ बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा। अब बच्चा कह रहा है कि माँ, अगर आप भी मुझे भगवान श्री राम की तरह वन में भेज सकती हो, जिस तरह माता कैकेयी ने भगवान श्री राम को वन में भेज दिया था, तो मैं भी वचन निभाने के लिए हंसते हंसते वन में चला जाऊंगा। पर हे माता, क्या वन में मेरा मन तुम्हारे बिना लग पाएगा और मैं तुम्हारे बिना उस वन में, उस घनघोर जंगल में कैसे रह पाऊंगा? दिन भर घूमूंगा जंगल में, लौट कहाँ पर आऊँगा, किससे लूँगा पैसे, रूठूंगा तो कौन मुझे मना लेगा। अब बच्चा कह रहा है कि हे माँ, जब मैं पूरे दिन जंगल में घूमूंगा और शाम ढले मुझे कौन याद आएगा, मुझे माता तुम ही याद आओगी, और जब मैं रूठ जाऊंगा तो मुझे जंगल में कौन मनाएगा। कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीज़ें देगा। अब बच्चा कह रहा है कि उस जंगल में मुझे, वीरान जंगल में मुझे कौन मेरी मनचाही चीज़ें देगा और कौन मुझे गोद में बिठाएगा। तो प्यारे बच्चों, आशा है कि यह कविता आपको पसंद आई होगी और इस कविता के माध्यम से आपने एक अच्छी जानकारी इकट्ठा की होगी। तो प्यारे बच्चों, आइए इसके कुछ प्रश्न उत्तर की ओर नज़र डालते हैं। बच्चों, पाठ तीन खिलौने वाला के कुछ प्रश्न उत्तर हैं, जिसका पहला प्रश्न है, तुम्हें किसी न किसी बात पर रूठने के मौके तो मिलते ही होंगे, अक्सर तुम किस तरह की बातों पर रूठती हो? इसका उत्तर है, जब हमें कोई डांट देता है यो या हमारी मनपसंद वस्तु नहीं देता तो हम रूठ जाते हैं। बच्चों, बिल्कुल सही बात है, बचपन में बच्चे रूठते जाते हैं क्योंकि कुछ बात या कुछ वजह से उन्हें उनकी मनपसंद चीज़ें नहीं मिलती। प्रश्न ख है, माँ के अलावा घर में कौन कौन तुम, तुम्हें मनाता है? उत्तर है, घर में माँ के अलावा पिताजी, दादाजी, दादी जी और बड़े भाई बहन हमें मना लेते हैं। बच्चों, जब आप भी रूठते हैं तो आपको भी कोई ना कोई घर से मना ही लेता है। अब प्रश्न दो में दिया गया है, हम ऐसे कई त्योहार मनाते हैं जो बुरे पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं।
ऐसे त्योहार के बारे में, उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करके कक्षा में सुनाओ। तो प्यारे बच्चों, इसका उत्तर है, जो बुरे पर अच्छाई की जीत का प्रमुख त्योहार है वो दशहरा है, जो भगवान श्री राम की रावण पर जीत का प्रतीक है। बच्चों, दशहरे के दिन ही भगवान श्री राम ने रावण का वध किया था। भगवान श्री राम अच्छाई का प्रतीक माने जाते हैं और रावण बुराई का प्रतीक माना जाता है, इसलिए अच्छाई की जीत हुई। प्रश्न तीन है, तुमने रामलीला के जरिए या फिर किसी कहानी के जरिए रामचंद्र के बारे में जाना समझा होगा, तुम्हें उनकी कौन सी अच्छी बातें लगी? प्रश्न का उत्तर है, श्री रामचंद्र एक आज्ञाकारी पुत्र तथा मर्यादा पुरुषोत्तम राजा थे। वह हमें बहुत अच्छी लगी, उनके गुण हमें प्रभावित करते हैं। बच्चों, भगवान श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम थे, वो अपनी लिमिट में रहते थे और एक आज्ञाकारी बालक थे, क्योंकि उन्होंने पिता का वचन पालन करने के लिए चौदह वर्ष का वनवास स्वीकार कर लिया। तो हम हमें भी उनसे प्यारे बच्चों यही बात सीखनी चाहिए कि कभी भी जीवन में हमें धैर्य नहीं खोना चाहिए और अपने वचन का पालन करना चाहिए। प्रश्न चार है, नीचे दिए गए भाव कविता की जिन पंक्तियों में आए उन्हें छांटो। प्रश्न इसका क है, खिलौने वाला साड़ी नहीं बेचता है। उत्तर है बच्चों, कभी खिलौने वाला भीमा क्या साड़ी ले आता है। प्रश्न ख, खिलौने वाला बच्चों को खिलौने लेने के लिए आवाज़ें लगा रहा है। इसका उत्तर है, जोर जोर से वह रहा पुकार। कौन पुकार रहा है? खिलौने वाला। प्रश्न ग है, मुझे कौन सा खिलौना लेना चाहिए, उसमें माँ की सलाह चाहिए। इसका उत्तर है, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। घ है, माँ के बिना कौन मनाएगा और कौन गोद में बिठाएगा। इसका उत्तर है, तो कौन कौन तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मुझे मनाएगा, मैं जब रूठूंगा। तो प्यारे बच्चों, आशा है कि आपको ये कविता अच्छी लगी होगी और इसके प्रश्न और उत्तर भी आपके समझ में आ गए होंगे। अगर किसी भी समस्या, किसी भी समस्या आपको लग रही है तो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।